दोस्तो हमारी यूट्यूब चैनल सीक्रेट्स ओफ पामिष्ट्री एंड हेल्थ में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे हस्त रेखा विज्ञान में पाये जाने वाले स्वास्तिक चिंद के बारे में दोस्तो हमेशा की तरह इस बार भी हम एक रियल साइन के साथ वीडियो को आपके सामने पेस कर रहे हैं और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा जिससे कि आपको हमारे वीडियो के अलर्ट मिल सके तथा पामिश्ट्री से लेटेड नए नए वीडियो के साथ आप अपडेट रहे हैं तो दोस्तो सुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस पिक्चर में क्लियर स्वास्तिक का साइन बन रहा है तो दोस्तो आए जानते हैं जब भी इस प्रकार से स्वास्तिक का साइन किसी जातक के हस्त पर बनता है तो ऐसे में इसका क्या असर होता है दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं स्वास्तिक के साइन का संबंध विश्णु भगवान से होता है और हिंदु धर्म में हर एक सूप कार्यों में हम स्वास्तिक सिंबल का प्रयोग करते हैं उसी प्रकार से दोस्तो यह स्वास्तिक का साइन हथेली पर कहीं पर भी हो यह एक बहुती सुप्ततर लकी माना जाता है दोस्तो हथेली पर यह स्वास्तिक का चिन कहीं पर भी हो सकता है पर जादा तर या fate line यानि किसमत रेखा या फिर व्रहस्पती के परवत पर पाये जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं इस picture में स्वास्तिक का sign किसमत रेखा पर ही मौझूद है तो दोस्तो यदि स्वास्तिक का sign किसमत रेखा पर होता है तो ऐसे में जातक अत्यनत भाग्यसाली होता है दोस्तो ऐसे लोग यदि गरीब परिवार में भी जन्म लेते हैं तो भी ऐसे लोग अपनी मेनस से खूब तरक्की करते हैं दोस्तो ऐसे जातकों की जीवन में ऐसा समय आता है जब उन्हें आश्चर जनक धनलाब होता है दोस्तो ऐसे लोग बहुती सच्चे तथा इमानदार होते हैं तथा अपने इसी नेचर से पहचाने जाते हैं वहीं दोस्तो यदि स्वास्तिक कचिन गुरू परवत पर होता है तो ऐसे में जातक अपने जीवन में खूब धन तो कमाता ही है तथा उसके साथ साथ अपना तथा अपने परिवार का खूब नाम रोसन करता है दोस्तो ऐसे जातक लोगों के लिए मार्ग दर्सक की तरह होते हैं तथा जो कोई भी इनके जीवन में इनके संपर्क में आता है वे लोग भी खूब तरक्की करते हैं तो दोस्तो हम बात कर रहते हैं हथेली पर पाया जाने वाले स्वास्तिक चेंद के बारे में आसा करते हैं आपको हमारा वीडियो जरूर पसंद आया होगा और हमारे वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद